तो प्राइब बूद्मोर्निक एडिवान तोडे मीश्टार्ट वाल कॉम्मार चेप्टर नमर च्प्री लीनियर रिग्रेशन के टू टाइप इक्वेक्शन होते हैं इसी भी चेप्टर को स्टार्ट करने से पेहले फॉम्मुले को समझना बहुत जरू होगी है तो पहले फॉम्मुला देख्टे हैं ऑके जन्मोर पर वाइन ओन एक्स का फॉम्म्ला है वी वाइन एक पॉंट्सन वायर पॉंट्सन का यह फॉम्मुला अगर होंगा कोई यह फॉम्मुला यूज नहीं करना है किसी question के data में variable बहुती complex है complex means greater than 50 है तो यह वाला formula हम लोग यूज करेंगे विसके लिए equation दिया हुआ है y-y बार का यह formula का equation है second method है यह इसका equation है दोनों फोले को जहां से देखेंगे तो similarity है नियुम्रेटर दोनों में सेम है दिनोम्रेटर अलगी यहां पर लांस में एक्से तो यहां पर दिनोम्रेटर में एक्स लिए गया है सिमिलर यहां पर दिनोम्रेटर में यहां पर दिये coefficient correlation में हम लोगने coefficient correlation नाम चुना था उसका एक formula है और इक प्लास माइनस यह दोनों positive होगा तो आर पोजिटिव लिया जाएगा यह दोनों negative होगा तो आर नेगिटिव लिया जाएगा यह इक चेप्टर के ओल पॉलम्रा है अब हम तो इस्टार्ट करते हैं question number 1 से question number 1 में देखो पाइं जाता है income y on x, year of service x, estimate income y when x equal to 13, two column is given in the question, two column is given x and y इसो दोनों का multiple डाले इए तो third column भी जाएगे उन दोफको 11,10, 1,10, 7,8,56, यह column रिटी होगे हमारे पास पाइंड पुदिया चना y on x, लास्ट में x से तो x के इस्टर के रेगे, अग लास्ट में y होगा तो y का isquare डिए 11 square 1, 21, 7 square 49 यह ओगे इसना लोग प्लेट टेबल सुंपिट होने के बाद में इडिसर करेंगे Sigma X, Sigma Y, Sigma XY, Sigma X square सब्सक्राइटिसर करेंगे Then, N equal to 7 N equal to 7 means N is number of observations How many number of observations? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 N is 7 X bar, X bar means होता है Min of X, Min of X का फॉम्ला है Sigma X upon X Sigma X का वेलिव टेबल में है 56 upon 7, 7 area 56 Then, Y bar का फॉम्ला है Sigma Y is 56 upon 7 Cancel किया A Lug भाइचान जोनो सेहिवाया है Otherwise, जोनो सेहिव का भी आता नहीं है Y on X BY X का यह फॉम्ला है हम लोग पहले से समझ लिया है इस फॉम्ला है वेलिव पॉट का लेगे Sigma X Y, N is 7, X bar Y bar Sigma X 12, N is 7, X bar इसे मुटिप्ला है का लेगे 448 8 square इस 64, 64, 7 जा 448 2 दो को माइनस का लेगे 21 upon 28 दिवाइड का लेगे 0.75 Equation Y on X Equation का यह फॉम्ला है हमाने पार Y वेलिव पॉट का लिए X का लेगे, X का लेगे, X का लेगे, X का लेगे पॉट का लेगे 0.75 हुटा 0.75, 0.75 का 8 में अगर मुटिप्ला है जने के तो आएगा 6, minus 8 वाँ गया तो plus 8, 8 में 6 गया 2, तो यह हो गया Equation Y on X Second point के लेगे X का लेगे 13 है तो Y find out करो हमारा पा यह equation गिए गिए एगे जोटो वान आप, we just find out क्या है इस equation में हम दो X का लेगे 13 वूट करेंगे 13 का मुट गा लेगे 9.75, तो यह पॉट करें 11.75, तो यह पॉट करें 11.75, तो यह पॉट्ट का लेगे 11.75, तो यह पॉट्ट का लेगे Q2, तो यह पॉट्स arts वंगे 12.32, X ए य और Y बेगे 12.75, तो यह पॉट्स वंगे 12.75, तो यह पॉट्स वंगे 12.75, तो यह पॉट्स करेंगे बढ़ो रिप्वाइड है, X-square means X-square-square करेंगे, 10-square is 100, 12-square is 144, then so on, Y-square means Y-square करेंगे, 5-square is 25, 6-square is strategic, then so on. table complete होने के बाद में हम लोग को addition करना है, each and every column का, X का addition, Sigma X is 70, Y का addition, Sigma Y, then so on, on, X-square to 5, and E means number of observation, 1, 2, 3, 4, 5, and E means 5, mean of X, X-square value formula है, इसमे value put करेंगे, Sigma X is 70, N is 5, 5 से cancel करने के 14, Y-square is similar है, Sigma Y upon X, Sigma Y is 40, N is 5, Y is 40, okay, after table conclusion, first find out Y on X, PYX means violet function Y on X, ये formula है उसका, इस problem में value put करेंगे, Sigma X-square is 600, and it's 5, X-square is 14, Y-square is 8, Sigma X-square is 1026, N is 5, X-square is 14, Y-square, इसको calculate करो, ये आएगा 560, 14 का X-square करेंगे, 196.980, इन दोनों को minus करेंगे, ये आएगा, 2 से cancel करेंगे, 20 upon 30 से, Y-square is 0.87, हम दो अगर calculator से करेंगे, तो ये आएगा 0.86 something, तो अप्रोक्यमेटर से 0.87 कंसेर किया गया है, X-square, इक्वेशन है, Y-on X का ये formula है, Y-bar value is 8, B-Y-S is 0.87, X-bar is 14, 871 या 87, 87 का 14 में, multiply करेंगे, तो आएगा 12.18, minus 8 या है, तो plus, ओनों को plus करेंगे, 12 में से 8 गया, तो 4, ये होगे required equation, Y-on X, second part के हमाने का, X-on Y पाइट रोट करने हम लोगों, तो इसका एग formula है, B-X-Y, ये formula है, इस formula में numerator सेल है, L-12 यहाँ पे था, sigma Y-square, value put कर दिये, and Y-bar, इसे calculate करेंगे, 560, 8-square 60 पोल 5,000, 320, minus 30, 40 upon 40, is 1, B-X-Y is 1, then equation, X-on Y, respect formula है, X-Y वे is 14, B-X-Y is 1, Y-bar is 8, 1-Y यहाँ यहाँ, 1-8 यहाँ, 1-8 यहाँ, 1-8 यहाँ, 1-8, यहाँ, यहाँ, 14 में से 8 यहाँ, it is the required equation, X-on Y, second question is count, number 3, question number 3 में, data is given, then find, first, covariance X, Y, B-Y, B-X-Y and R, which we say covariance, okay, answer, first, X-bar and Y-bar find out करना मिलेगा, because it is a YouTube, X-bar upon the sigma Y upon N, 20 upon 5, 4, variable is sigma Y upon N, 20 upon 5 is 4, first 1, 4 variance X, Y, 4 variance के यह यह formula है, okay, sigma X-bar is 76, N means Y, X-bar is 4, Y-bar is 4, 5-6 यहाँ यहाँ, 15.2, 4-4 यहाँ, 16, 6, यहाँ, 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 0.8, यहाँ, 4 variance का formula, find out, second, B-Y-X, B-Y-X से लिए formula और देके मेने explain के है, फैरे, इस formula में veriput कर देंगे, इससे multiply करेंगे, 84 is square, 16, 5 यहाँ कि इन दोंगो minus करेंगे, 10 divided तो 0.4, B-Y-X is minus 0.4, next, B-Y find out करना है, यह formula और माइस पा, इस formula में भी value put कर देंगे, data को देखे, then इसके भी calculate करेंगे, इसमें ते यह minus क्या 4, इसमें ते यह minus क्या 10, इसमें ते भी divide करो, minus 0.4, third one find out करना है, R को इसी same, correlation, इसका formula यह, यह तुनों और positive होग रहा, तो R positive हिया जाएगा, यह तुनों negative होगे, तो R भी negative positive कर्ट किया जाएगा, B-X-Y, minus 0.4, B-Y, minus 0.4, दोनों negative होगे, मतला answer क्या जाएगा, जोनों का multiply करेंगे, जो pair होगे 0.4, एसमें तो 0.4, एसमें तो जाएगा, जाएगा, जाएगा जाएगा, okay, third question is complete, question number 5, question number 5, question number 5, question number 5 आप में दूसे method चाहँ करेंगे, because question number 5 में data X and Y greater than 50 है, direct calculation करते जाएगे, answers तो आएगे, but direct calculation से square multiplication तो रहा complicated हो जाएगा, तो easy में convert करने के लिए हम तो क्या करेंगे, X and Y, first edition करेंगे, sigma X, sigma Y, edition करेंगे, edition करने के बाद में हम दो बोगो find out करना है, NDI 10, X bar, Y bar, X bar का value, sigma X upon hand, find out किया, Y bar का value, find out किया, X bar 65, Y bar 65, table के थर्ड को ध्यान से के हम देखेंगे, तो X minus X bar, X bar value 65, 60 में से 65 minus किया, minus Y, 62 में से 65 minus किया, minus 3, 65 में से 65 minus किया, 0, then some on is column find out करने, same Y minus Y, Y bar भी 65 आया है, इस column में ते 65 minus करेंगे, 68 में से 65 minus किया 3, 60 में से 65 minus किया, वाई-य, 62 में दे 65 मैंनु स्टियं मैंनु स्टियं कर दो एक एकली मैंनु भी आझा है yon Next, x-1 बाद x-1 means third column का square चलना है, 5 square is 25, 3 square is 9, square is always positive होता है, 0 square is 0, ये column find out करना है, y-y बाद का square, इस column by find out करना है, 3 square is 9, 5 square is 25, 3 square is 9, ये column by find out हो गया, सब column find out करने के बाद में, last 3 column का addition करना है, इसे भी addition करेंगा हम दो, इसका भी addition find out करेंगे, इसका भी addition find out जरेंगे, एडिशन पाइटाप होने के बार में हम लोको फाइटाप करना है X on Y अब X on Y को हम लोगे लिए X on Y को फॉम्ला क्या है Dxy ये फॉम्ला है इसको फॉम्ला पेज़वल फॉम्ले पेज़वल पेज़़ इसमें वेज़िपूट करेंगे 1024 Multi-tagle value आएटाप 1024 Y-Y पाइटाप xy उड़वल फॉम्ला है 1754 इसको पॉम्ला पेज़िपूट करतो 0.595 A इसको अपर्गिमेटल 0.63 फॉम्ला पेज़िपूट करतो इक्वेसन इसको एक्वेसन किया है X-X पाइटाप X पाइटाप करतो 65 BXY ये रहा तो यह विद्ग आएगा, इसका multiply 65 मिखिया जाएगा, इसका multiply 65 मिखिया जाएगा, तो यह विद्ग आएगा, next, minus 65, इसका जाएगा, तो क्या हो जाएगा, plus 65 मिखिए इसको minus करतो, 26.273, it is a required equation, बट y का वेड़ी किया है, 75 मिखिया है, 75 फुट करना है, इंटेक, व्यचिन पर कीवें हैं आपे, इसका value table से देख लेंगे, दोजों को divide करेंगे, यह आए 1.1678, इसके equation है, यह formula है, y ना करेंगे 65, dy जाया 1.167 inch, x बाल्य 65, इसका multiply x में करेंगे, इस इसका multiply 65 में करेंगे, तो यह आएगा, 75.907, minus 65 में करेंगे, तो यह आएगा, 10.907, यह required y equation, ना, put x इकल to 95, 95 वेल्य दिया हुआ है, यह 95 अब तो इस equation में put करेंगे, इस x की जगा, इस x की जगा multiply 95, इस दोजों को multiply तो यह वेल्य आया, इसमें से अगा आएगा, इसको minus करेंगे, तो यह आएगा, 100.034, यह होगा है, question number 5 is over, 3.1 exercise ये बागी सारे question, इनी चार question को देखेंगे, अगर सभी student को call करना है, okay, bye.